तो दोस्तों तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि अभी गर्मियों की दिन चल रहे हैं और यदि ऐसे गर्मियों की दिन में अपन को कहीं से थंडी थंडी हवा लेने को मिल जाए तो उस समय जो हमारे आखें अचानक से बंद होने लगते हैं क्योंकि हमें अचानक से नीद आने लगती है नीद आने लगती है क्योंकि हमें अच्छी हवा मिलने लगती है हमारा जो सरीर है वो शुकून में पहुंच जाता है यार कितनी अच्छी ठंड़क मिल रही है यार हमें सो जाने दो उस समय हम क्या कहते हैं वहीं पर सो जाते हैं और हो सकता है कि जो ठंडी हवा आपको मिल रही थी वो आपको पंखे से मिल रही हो या कूलर से मिल रही हो उस समय क्या हो कि जैसे ही आपके अच्छी निन लगने वाली हो और उस समय चली जाए लाइट और जैसे ही लाइट जाती है तो आपका जो सरीर है इस सरीर में पूरे म माने का वो बिजना था जिसे हलाने से थोड़ी बहुत गर्मी सांथ हो जाती थी वही मिल जादे कि यह बिजना होता है जिसने नहीं देखा है तो इसे देख लीजिए इससे क्या होता है इसे इस पिका से हलाने से हमें हवा लगती है और हमारी जो गर्मी है सांथ हो जाती है अ आपके मन में विचार जरूर आया हुगा कास कोई ऐसा पंखा होता है जो बिना लाइट का चलता तो आयर कुछ भी नहीं करना पड़ता है जहां से भी घूंगाम के आते और पंखा चलाते और बड़ी आराम से बैठ जाते लेट जाते जो भी करना होता कर लेते चाहे लाइट हो या ना हो तो चलिएगा दोस्तोव इसके लिए आपको टैंसर लेने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए एक ऐसा पंखा दिखाने वाले हैं जो कि बिना लाइट का चलता है साथ ही दोस्तों आप लोगों के आपका ख़यचा लगेगा तो चलिएगा बिना कुछ देरी के वीडियो को करते है इस टाइट लेकिन दोस्तो हम आपको कोई छोटी-मोटी चीज नहीं दिखा रहे हैं हम आपको बिना लाइट का चलने वाला पंक्खा दिखा रहे हैं इसके लिए हमारा दोस्तो आपसे एक छ चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब तो चलिएगा दोस्तों आप बिना कुछ देरी के वीडियो को कहते हैं स्टार्ट और आप लोगों के लिए बताते हैं बिना लाइट का चलने वाला पंखा तो हो जाएए तयार चलिए आप लोगों के लिए दिखाते हैं बिना लाइट का आता है इसे अपन वाइबा नहीं कह सकते हैं क्योंकि जब भी हमें पसीना आता है या किसी कि हर काम में आता है चलिए अपन आप लोगों के लिए दिखाते हैं जो लाइट बिना लाइट से चलने वारा पंखा है उसे दिखाते हैं तो लीजिएगा यहीं पर जो आपना बिना की खासिकत देखिए इसमें देखिए रखने के लिए जगह है इसमें आप लोग देख लीजिए इसमें दोस्तों आपको कहीं पर भी डोरी नज़र नहीं आएगी क्योंकि इसमें लाइट से चलता ही नहीं तो इसके लिए लाइट के लिए डोरी की भी जवगत नहीं पड़े इसमें एक हिंडल दिया गया है हिंडल दिया गया है इस हिंडल की मदद से दुस्तों आप लोग इस पंखे को बीना लाइट का चला सकते हो तो देखें इसके लिए यहां पर रख लेते हैं कि यह थोड़ी कैमरा भी दोस्तों नीचे करना पड़ेगा साइट तो लीजिए काम के स्पिकार से करता है इसका जो हैंडल है इसे अपन को स्पिकार से देखी घुमाना पड़ता है अब यहां पर देखी इसमें फाइदा क्या है यहां पर देखी यदि यह हैंडल है अपन इसको इतना कहते हैं तो एक कई सारे चक्का लगा देता है यानि कि यदि अपन ने इसे एक बार अच्छी तरह से घुमा दिया ना तो इसकी जो इस्पीट होती है जो आपका लाइट पंख लाइट वाला पंखा होता है उससे भी तेज इसकी होती है और नहीं चाहो तो देखें इसे हम एक बार घुमाएंगे आप लोग खुद ही इसे अपनी आखों से देख इसकी स्पीट एक बार घुमाने में कितनी तेज आ गई है आप लोग देख सकते हो तो देखें दोस्तों यह है आपका लाइट बिना लाइट का चलने वाला पंखा आप लोग खुद ही इसे देख सकते हो इसका जो हैंडल है इसे इस पेका से देखें इतने धीरे से हमें य इसकी हवा भी दोसμ outward लोगों के लिए कि गिए करना दे रहे हैं कि इसकी हवा देखें कितनी तैज आती है इसके लिए देखिए हम इस पंक्के को रख लेते हैं जैसा और हमारी जो तॉलिया है इसे हम यहाँ पास देखिए अपने गले में डाल लेते हैं ताकि आप लोग हवा का अन्वाजा लगा सको कि यह कितना तेज चलता है तो देखिए हवा का अन्वाजा लगाने के लिए दे दोस्तों इसकी हवा आप लोग देख सकते हों कितनी तेज हवा आपके पास आ रही है यानि दोस्तों यह जो अपना पुराने जवाने का विजना है ना दोस्तों इससे लाख गुना सही है यह वाला अपना हाथ पंखा क्योंकि दोस्तों इसे तो इस पिका से अपन ठक जाएं तो आपको इसमें खर्चा कितना आएगा तो चलिए हम आप लोगों के लिए वताने कि यह जो आपका बिना लाइट का चलने वाला पंखा है यदि आप लोग इसे खरीदना चाहते हो तो इसे खरीदने के लिए आपके लिए खर्चा आएगा मात्र 800 रुपे कितने मात्र 800 यदि आपको सच में पंखे की जरूरत है गर्मियों के दिनों में ढिने की बिना लाइट की तो नीचे जो कमेंट वॉक्स का डबा है बना उसके को voltage का告诉 आफ-ण की ऑं कहां पर मिलेंगा कैसे मिलेंगा लेगे अगीरी बिलूर्ट है लेकिन दोस्तों आज के लिए इतना ही को तो चलिए जब तक के लिए जय हिन जय वालनять पर अपकंप्लीट है अपना वाटर ड्रोन बन के सज्जाओ